अब मात्र पाँच गेंडों में 38 रणों की ज़रूरत कही ना कई केवले का उच्छा रिखता बची हुई इस मैच में परन्तु इस वार मात्र बड़ा प्रहार सुनिल नाले के बैट से आता हुआ समिर शिट्टे ने इशारा क्या वाँपे छे रण के लिए परन्तु नो बॉल का इशारा अंपायर का वाँपे और ओवर यहां पे बंद करनी होगी और मैं बता दू शैलेंदर सिंग जिन्नोंने ये बॉल त्रू की थी और अंपायर ने उनको नो बॉल किया है और मैं कप्तान रवीश को बता दू कि पोरी टॉर्नामेंट में आने वाले अगली मैट्रिस में शैलेंदर सिंग गेन बाजी नहीं कर पाएंगे मैं, बॉल को आखके बाखके प्रॉवर्ण बॉल के आने वाले अगलाएंदर सिंगिया है ये बॉल के जिए लोगाइंदर ख़ाध सिंग गॉप सो फिर से एक बार चलते मैच की और लेक समके काफी जारा बाहर ये गेन विश्वास आप यहां पर आई विश्वास फिर से एक बार फुल नेम गेन डालने की कोशिश और कोई रन नहीं मिलेगा वहाँ पे और अभी केवल एक आउपचा रिकता सी बची हुई इस मैच में जरूर पहली बार यहाँ पे प्रवेश करेगी विवा की टीम सेमी फाइनल में जरूर काफी खुश होंगे वहाँ पे आदी और इस टूर्नामेंट की भी पहली टीम बन सकती है इसी दोरान चार रनाते हुए विश्वा जरूर आप ग्राउंग के यहाँ पे आए स्टेडियम में आए धन्यवाद अनिल दुमाल इंफर्मेशन बताने के लिए यहाँ पे जो भी प्लेयर्स खड़े है टीम रियो कबाडी एन टीम ओश्याना की जो टीम है जो खड़े है प्लेयर्स लक्षमन प्लीज स्तान पन्न हो जाए अवधूर पालव राम एन टीम स्वपनिल प्लीज आप चेर्स इस्तमाल करे बैटने के लिए भीम टीम रिलेटा टीम रिलेटा वर्ती बसो और इसी के दुरान जरूर मैच का यहाँ पर अन्जाम जो निरने हैं वो हो चुका है टीम विवा ने इस मैच को अल्मोस्ट जीत लिया है के वाल अब एक गेन बची हुई और सेमी फाइनल में प्रवेश करने के लिए केवल एक गेन से दूर टीम विवा पाठक जी जाएंगे आखरी गेन खेलने के लिए आखरी गेन जरूर जोरदा टालियों से स्वागर हमारी पहली सेमी फाइनल टीम टीम विवा पहली बारी सेमी फाइनल में प्रवेश किया है और इस टोर्नामेंट में भी पहली टीम बन चुकी है तिसमेन लग्डिने सब्राइब करने के लिए जोर दात आलियो से स्वागर किया टीम विवा का अच्छा टीम कम अच्छा को अपर जरूर तेकने मिला और तीम दियोना को भी आप्रद्ट्ट्ट्रीन का प्रद्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्र इसकार्टीन का लिए कि अर्थ निए करें यूले की जो एम को अठरे ऐसे में आज़िए एहे वे कि अपरेंटीन।